Welcome to my channel. आइए डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम लोग class eleventh math exercise 10.2 के क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। और इस प्रॉब्लम को सोल्व करने से पहले इसमें कौन-कौन सा फार्मूला यूज होगा पहले वो सब देख लेते हैं हम लोग, उसके बाद हम लोग प्रॉब्लम बनाएंगे। ठीक है, ये स्ट्रेट लाइंस का एक्सरसाइज है, इसमें आपको जो भी फार्मूला यूज होंगे वो होंगे सबसे पहले various form of equation of line. ठीक है, आपका कौन सा है various form of equation of line, है ना। और इसमें आपको हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल लाइंस पढ़ने हैं। तो ये फार्मूला को आपको ध्यान में रखना है कि हॉरिजॉन्टल कोई भी एक्स एक्सिस के हॉरिजॉन्टल जब लाइन होगा तो उसका इक्वेशन क्या होगा, और वाई एक्सिस के पैरेलल जो लाइन ड्रॉ करेंगे उसका इक्वेशन क्या होगा। तो इससे, इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, उसके बाद आपको पढ़ना होगा point slope form, point slope, slope form. इसमें आपको ये फार्मूला का यूज करना है, y minus y zero m x minus x zero. देखिए यहाँ पे आपको ये लाइन है, इस लाइन का ये जो इक्वेशन होगा इसमें जिसका स्लोप दिया रहेगा और एक fix point x zero y zero दिया रहेगा। ठीक है, फिक्स पॉइंट पी जीरो यहाँ पर दिया हुआ है, जिससे ये आपको ये इक्वेशन ऑफ लाइन बन गए। ठीक है, उसके बाद आएगा two form, two form equation, है ना। टू पॉइंट फॉर्म इक्वेशन करेगा कि एक लाइन पता करना है, एक लाइन का इक्वेशन फाइंड करना है जो टू फिक्स पॉइंट से क्या करता है, पास करता है। तो यहाँ टू फिक्स, यहाँ देखिए एक्स वन वाई वन है और एक्स टू वाई टू है। तो इसके में आपको कौन सा फार्मूला यूज करना है, ये y minus y one equal to y two minus y one बटा x two minus x one bracket x minus x one. ठीक है, उसके बाद है slope intercept form. Slope intercept form में आपको ये यूज करना है, एक स्लो एक लाइन है जिसका स्लोप एम दिया रहेगा और इंटरसेप्ट वाई एक्सिस पे दिया रहेगा सी। तो इस टाइप का अगर दिया रहे प्रॉब्लम तो उसका इक्वेशन जो होगा वो y equal to m x plus c होगा। और यही इंटर-, इंटरसेप्ट जब एक्स एक्सिस पे रहेगा तो उस केस में वो हो जाएगा जो आपका इक्वेशन होगा, इक्वेशन ऑफ लाइन, वो होगा y बराबर m x minus d, where d जो है एक्स इंटरसेप्ट है। ठीक है, तो ये फार्मूला का भी यूज होगा। उसके बाद एक आपको आएगा इंटरसेप्ट फॉर्म। इंटर-, इंटरसेप्ट फॉर्म में आपका देखिए यहाँ पे एक्स एक्सिस की तरफ, एक्स एक्सिस की तरफ ए इंटरसेप्ट बना रहा है और वाई एक्सिस की तरफ बी इंटरसेप्ट बनाएगा, तो इसका इक्वेशन जो होगा, इक्वेशन ऑफ लाइन, वो x by a plus y बटा बी इक्वल टू वन होगा। ठीक है, और एक आपका फार्मूला आएगा नॉर्मल फॉर्म। नॉर्मल फॉर्म मतलब कोई कहेगा कि एक लाइन है जो ऑरिजिन से, ऑरिजिन से पी, पी डिस्टेंस पे, नॉर्मली पी डिस्टेंस पे, परपेंडिकुलर पी डिस्टेंस कहा जा रहा है। पी डिस्टेंस जो है वो ऑरिजिन से ये लाइन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस से दिया है और कहेगा कि आपको इक्वेशन ऑफ लाइन पता कीजिए। और यहाँ जो है ये जो परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर जो है वो एक्स एक्सिस से, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंगल अगर ओमेगा बना रहा है या थीटा बना रहा है तो उस केस में जो नॉर्मल फॉर्म ऑफ इक्वेशन जो होंगे वो कौन सा होगा, वो आपका हो जाएगा, इस फार्मूला का यूज करना है, कौन सा, x cos theta plus y sine theta equal to P. P क्या है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑरिजिन से टू लाइन है, ऑरिजिन से लाइन के बीच में देखिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा ए। तो ये हम लोग बेसिकली देख ले कि ये सारे फार्मूला का यूज होगा। अब जब अब हम लोग क्वेश्चन बनाएंगे और क्वेश्चन में जो फार्मूला का यूज होगा हम साइड में उसको लिखते भी जाएंगे, बताते भी जाएंगे कि इसमें कौन सा फार्मूला यूज होगा और अच्छी तरह से इसको हम सॉल्व भी करेंगे। चलिए एक्सरसाइज देखिए, यहाँ एक्सरसाइज में आपका क्या दिया हुआ है, exercise 10.2 का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, write the equations for the x and y. आपको निकालना है इसका इक्वेशन क्या होगा वो पता करना है। तो इसका सिंपल आपका सॉल्यूशन होगा, ठीक है। आप पढ़े हैं क्लास टेंथ में ही कि equations of the x axis होगा वो क्या हो जाएगा बताइए। तो equation of the x axis वो होगा y इक्वल टू जीरो। आप जानते हैं कि एक्स एक्सिस पे y का मान क्या होता है, हमेशा जीरो होता है, तो यही y बराबर जीरो होता है। कैसे, देखिए जब आप एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो यहाँ पर मान लेते हैं कि y बराबर वन कर दिए, ये ऊपर y बराबर वन हो गया और नीचे लिखते हैं y बराबर माइनस वन। अगर आपको ड्रॉ करने का है कि y बराबर जीरो करिए तो y बराबर इस देखिए ऑरिजिन से पास करेगा, तो ऑरिजिन से पास करे तो यही तो y बराबर जीरो इक्वेशन हो गया, और यह इक्वेशन जो हो गया किसके पैरेलल हो गया है, ये पैरेलल हो गया एक्स एक्सिस का। डेट is है आपका जो एक्स एक्सिस का इक्वेशन हो जाएगा वो हो जाएगा y इक्वल टू जीरो, ठीक है। चलिए सेकंड इसी में है, लिखने का रहा है इक्वेशन ऑफ वाई एक्सिस। तो वाई एक्सिस का इक्वेशन जस्ट इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, x इक्वल टू जीरो। जब x इक्वल टू जीरो आप ड्रॉ करिएगा तो देखिए x इक्वल टू जीरो क्या होगा, यहाँ देखिए ऑरिजिन है तो ऑरिजिन से जो हो गया यहाँ पे, और यहाँ पे इधर x लेते हैं हम लोग, जैसे वन हो गया x का वैल्यू, इधर हो गया माइनस वन। तो अगर आपको सिंपल देखिए, देखिए यहाँ पर ड्रॉ करेंगे तो क्या होगा, x बराबर वन हो गया, और यहाँ पर जो क्या होगा ये x बराबर जीरो हो गया, तो ये जीरो x बराबर जीरो किसके पैरेलल हो गया, किसके कोइंसाइड कर रहा है, ये वाई एक्सिस के कोइंसाइड कर रहा है ना, इसीलिए वाई एक्सिस का इक्वेशन जो होगा वो x बराबर जीरो हो जाएगा। तो याद रखिएगा एक्स एक्सिस का इक्वेशन y बराबर जीरो और वाई एक्सिस का इक्वेशन x बराबर जीरो।
तो ये फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो गया, ठीक है। I hope ये समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए सेकेंड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है ये पढ़ते हैं। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है ये passing through the point minus four three with slope. तो देखिए इसमें कौन सा फार्मूला यूज करेंगे, तो कह रहा है कि एक इक्वेशन ऑफ लाइन पता करना है, एक इक्वेशन ऑफ लाइन निकालना है जो क्या हो रहा है, किस से पॉइंट से पास कर रहा है, माइनस फोर थ्री से पास कर रहा है, और जिसका स्लोप, स्लोप देखिए एम इजकल टू दिया हुआ वन बाई टू, ठीक है, वन बाई टू दिया हुआ है। तो आप पढ़े हैं कि पॉइंट, पॉइंट स्लोप फॉर्म पढ़े हैं, पॉइंट स्लोप फॉर्म में आप फार्मूला क्या पढ़े थे कि ये जो होता है यहाँ पर हम लगाएंगे तो यहाँ पे गिवन फिक्स पॉइंट क्या है यहाँ पे, तो इसको मान लेते हैं पॉइंट क्या है, पॉइंट पी है, जिसका कोऑर्डिनेट क्या दिया हुआ है माइनस फोर और थ्री है। तो इस, इस पॉइंट से ये लाइन पास कर रहा है और स्लोप कितना दिया हुआ M equal to one by two दिया हुआ है। तो सिंपल इक्वेशन ऑफ जो लाइन हो जाएगा क्या हो जाएगा, लिखेंगे इक्वेशन ऑफ लाइन, ठीक है, इक्वेशन ऑफ लाइन जो हो जाएगा y माइनस वाई जीरो, पढ़े हैं y माइनस वाई जीरो, और यहाँ पर स्लोप का वैल्यू दे देना है m और x माइनस एक्स जीरो। इस फार्मूला का यूज करिएगा तो यहाँ रखिए y माइनस वाई जीरो, देखो y जीरो कितना है, ये फिक्स है थ्री, तो ये थ्री ले लेना है, इक्वल टू स्लोप आपके पास कितना है one by two equal to x minus, फिर एक्स जीरो कितना है माइनस फोर, तो देखिए पहले से माइनस है तो इसको प्लस हम कर सकते हैं, यहाँ तक समझ लिए। आगे बढ़ाइए, ये टू कहाँ जाएगा, इधर आएगा, तो टू इधर आएगा, तो देखिए बताइए यहाँ क्या टू वाई माइनस सिक्स हो जाएगा, यस, दोनों में दो से गुना कर दीजिएगा और इधर वन से गुना होगा तो एक्स प्लस फोर होगा। तो यहाँ से जो इक्वेशन मिलेगा बताइए, एक्स को एक तरफ लेके आइएगा तो क्या मिलेगा, two y minus x equal to four है, आई जाएगा प्लस, तो फोर प्लस सिक्स, तो फाइनल कितना हो गया two y minus x equal to ten. This is the required equation, ठीक है, यही आपका क्या हो गया इक्वेशन ऑफ लाइन हो गया। बात समझ में आ रही है, ये आपका equation of line two y minus x equal to ten हो गया, ठीक है। चलिए आंसर आपका ये भी दे सकता है ऐसे कि माइनस एक्स को पहले भी लिख सकता है, ऐसे भी लिख सकता है, minus x plus two y equal to ten, ये भी लिख सकते हैं। सेकेंड नंबर क्वेश्चन समझ गए होंगे। चलिए थर्ड नंबर क्वेश्चन समझते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि passing through zero zero with slope. देखिए ये हूबहू वही क्वेश्चन है। एक आपका पॉइंट जो है गिवन पॉइंट क्या है आपका, गिवन पॉइंट मान लेते हैं पी क्या है जीरो जीरो, और क्या स्लोप कितना दिया हुआ है, स्लोप दिया हुआ है इस केज में स्लोप दिया हुआ है एम, एम दिया हुआ है, स्लोप एम दिया ही है, स्लोप इजकल टू एम दिया हुआ है, ठीक है। चलिए तो नॉर्मली आप फार्मूला लगा दीजिए, तो y माइनस वाई जीरो ये होता है, तो वाई जीरो की जगह पे जीरो यहाँ दे दीजिए, इक्वल टू एम के जगह स्लोप एम ही है, एम रहने दीजिए, और x माइनस फिर एक्स जीरो का वैल्यू मतलब फिक्स पॉइंट जो है वो जीरो ही है, इसी पॉइंट से लाइन पास कर रहा है। तो हमने एक्स वन का भी यहाँ पर जो एक्स जीरो है उसका वैल्यू भी हम लोग क्या ले ले जीरो। अब ये नॉर्मल हो गया, y बराबर एम एक्स, वाई बराबर एम एक्स, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। मीन्स इक्वेशन ऑफ लाइन हुआ जिसका जो जीरो जीरो से ऑरिजिन से पास कर रहा है और जिसका स्लोप एम है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन थ्री हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। फोर नंबर क्या है, पासिंग थ्रू इतना इतना and inclined with the x axis at angle 75 degree. Passing through एक लाइन है, ठीक है, क्वेश्चन में कह रहा है, क्वेश्चन में आपके पास है कि एक लाइन है, एक लाइन है जो किससे पास करता है, देखिए एक लाइन है जो किस पॉइंट से पास कर रहा है, टू और टू, टू और टू रूट थ्री से पास कर रहा है, इस पॉइंट से मान लीजिए पॉइंट पी से पास कर रहा है लाइन, ठीक है। और जिसका दिया हुआ है कि यह जो एक्स एक्सिस के साथ है ना, देख लीजिए inclined with the x axis at a angle है, और एक्स एक्सिस के साथ ये जो लाइन है, ये लाइन समझ से मान लेते हैं कि ये लाइन जो है वो आपका एक्स एक्सिस के साथ, एक्स एक्सिस के साथ, ये एक्स एक्सिस समझिए, एक्स एक्सिस के साथ कितना डिग्री का इंक्लाइंड है, 75 डिग्री का। तो एक्स एक्सिस का से, से इंक्लाइंड है, डेट मीन्स यहाँ से आपका स्लोप निकल जाएगा। तो सॉल्यूशन करते हैं इसका। गिवन पॉइंट क्या है, गिवन पॉइंट लिख लीजिएगा, गिवन पॉइंट दिया हुआ है टू टू रूट थ्री, ठीक है। और यहाँ पे स्लोप पहले कितना होगा, स्लोप is equal to आप पढ़े होंगे कि पॉजिटिव एक्सिस के साथ जो एंगल बनता है तो टेन के साथ अगर लिख देंगे तो वही स्लोप हो जाएगा। तो slope is equal to tan theta, तो यहाँ टेन थीटा का मतलब टेन पचहत्तर डिग्री हो जाएगा, ठीक है, टेन पचहत्तर डिग्री। अब टेन पचहत्तर डिग्री का मान कैसे निकालिएगा, यहाँ से निकाल सकते हैं। तो आप पढ़े हैं कि टेन ए प्लस बी के रूप में इसको तोड़ दीजिएगा, तो आप लिखिए forty five plus thirty degree, ठीक है, ऐसे तोड़िएगा तो टेन, अब tan, tan A plus B equal to tan A plus tan B by one minus tan A into tan B, ये फार्मूला का यूज करना है। और यहाँ से देखिए टेन पैंतालीस का वैल्यू वन होता है प्लस टेन थर्टी का वैल्यू कितना होता है, वन बाई रूट थ्री होती है, और बाई में one minus one into one by root three लिखिएगा। इसको जब सोल्व करेंगे तो रूट थ्री एलसीएम लीजिएगा तो ऊपर में रूट थ्री प्लस वन हो जाएगा और बाई में रूट थ्री, उसी तरह यहाँ करिएगा तो वन वन वन, तो root three minus one by root three हो गया, रूट थ्री रूट कट गया तो इसका हो गया root three plus one by root three minus one. ठीक है, अब बुक में आपको यहीं से आंसर दे सकता है या तो इसको रेशनलाइज भी कर के लिख सकते हैं। तो देखो हमें यहाँ पर स्लोप पता चल गया। अब नॉर्मली आपको फिक्स पॉइंट यहाँ टू और टू रूट थ्री दिया हुआ है, तो देखिए फार्मूला क्या हो जाएगा, इक्वेशन ऑफ लाइन जो हो जाएगा लिख दीजिएगा, इक्वेशन ऑफ जो लाइन हो गया बताइए y माइनस वाई वन, तो वाई वन की जगह टू रूट थ्री दीजिएगा इक्वल टू, ठीक है, स्लोप कितना है root three plus one by root three minus one और एक्स माइनस एक्स वन या एक्स जीरो कर सकते हैं तो टू हो गया। ठीक है, अब यहाँ से आपको क्या करना है, इसके साथ इसको मल्टीप्लाई करना है, इसके साथ ये करना है। तो आप कैसे लिख सकते हैं, y के साथ y root three minus one direct ऐसे भी लिख सकते हैं। और इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए टू रूट थ्री को रूट थ्री से गुना करिएगा तो तीन दूनी दो, root three root three three हो जाएगा और टू सिक्स हो जाएगा और प्लस में यहाँ टू रूट थ्री हो गया और इक्वल टू इधर जब करिएगा तो रूट थ्री प्लस वन और एक्स हो जाएगा और एक और टर्म जो मिलेगा माइनस टू रूट थ्री, ठीक है, और माइनस टू मिलेगा। समझ गए। अब यहाँ से आपको एक्स को एक तरफ ले आइए तो क्या होगा, या इसको भेजिए तो y root three minus one छोड़ दीजिए, इधर आएगा तो माइनस में root three plus one x हो गया और बाकी सब उधर ले जाइएगा तो कितना हो जाएगा बताइए, टू रूट थ्री है, टू रूट थ्री है, इधर आएगा तो क्या होगा, और ये माइनस सिक्स है तो माइनस सिक्स इधर जाएगा तो क्या होगा, तो माइनस सिक्स प्लस हो जाएगा तो सिक्स प्लस में होगा और सिक्स में से टू गया तो फोर मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ और माइनस फोर रूट थ्री। तो इस तरह के आपका, आपका इक्वेशन ऑफ लाइन आ गए। ठीक है, जो किस पॉइंट से पास कर रहा है, टू और रूट टू रूट थ्री से पास कर रहा है और पॉजिटिव एक्स के साथ सेवेंटी फाइव डिग्री का एंगल बना रहा है। तो आई होप ये आप क्वेश्चन भी समझ गए होंगे अच्छी तरह से। तो हमने फोर क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया। ठीक है, आइए five number question, five number question पढ़िए। Intersecting the x axis at a distance of three units to the left of origin with slope minus two. ठीक है, आपका एक इक्वेशन ऑफ लाइन बनाना लिखना है जो क्या कह रहा है, फाइव नंबर क्या गिवन है, गिवन ये है कि एक इक्वेशन ऑफ लाइन निकालना है intersecting the x axis, x axis को वह लाइन एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करता है at a distance of three units to the three unit to the left of origin, origin के लेफ्ट तो आप कॉमन सेंस लगा सकते हैं। देखिए ये मेरा एक्सिस है, ठीक है। तो इधर लेफ्ट हो गया, इधर राइट हो गया, इधर आपका लेफ्ट हो गया, इधर राइट हो गया। तो जब लेफ्ट की तरफ एक, एक लाइन ड्रॉ करते, एक लाइन है जो क्या कर रहा है, एक लाइन जो है कहता है कि इंटरसेक्शन, जो वह लाइन जो है एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करता है डिस्टेंस ऑफ थ्री यूनिट से। तो यहाँ से यहाँ जो ऑरिजिन है, तो यहाँ से यहाँ मान लेंगे थ्री है, तो ये इस, इस, इस पॉइंट पे क्या करता है, एक लाइन मान लेते हैं कि ये लाइन काटता है। तो इस, इसका जो कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस थ्री जीरो हो जाएगा, ठीक है, है कि नहीं, माइनस थ्री जीरो हो जाएगा ना। तो ये माइनस थ्री जीरो हो गया क्योंकि लेफ्ट टू द लेफ्ट है, ऑरिजिन की तरफ, ऑरिजिन से लेफ्ट है माइनस थ्री टू पर, और जिसका स्लोप दिया हुआ है माइनस टू, एम बराबर माइनस टू भी दिया हुआ है। बस अब आपको निकाल देना है, यहाँ पर फिक्स पॉइंट लेना है, किससे पास कर रहा है, माइनस थ्री जीरो से, और जिसका स्लोप दिया हुआ है। तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं, तो यहाँ पर फिक्स पॉइंट जो है, चाहे गिवन पॉइंट लिख सकते हैं, गिवन पॉइंट क्या है वो हो गया माइनस थ्री जीरो हो गया, हो गया ना। और स्लोप जो हो गया m equal to minus two हो गया। तो नॉर्मल आपके पास इक्वेशन ऑफ जो लाइन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, तो लिखिएगा इक्वेशन ऑफ लाइन, ठीक है। इक्वेशन ऑफ लाइन जो हो जाएगा y माइनस वाई वन, तो यहाँ पर वाई वन कितना है, मतलब वाई जीरो क्या है, y माइनस वाई जीरो, तो यहाँ पर देखिए वाई जीरो की जगह पर जीरो ही है, इक्वल टू स्लोप, स्लोप है माइनस टू, ठीक है, और x माइनस, यहाँ देखिए माइनस थ्री है, एक्स जीरो माइनस थ्री है, तो माइनस माइनस प्लस कर देंगे। अब आगे बढ़ाइए, क्या हो जाएगा इसका फॉर्मूला, तो y equal to minus two x plus O minus six हो जाएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा, that is a y plus two x equal to minus six, और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं टू एक्स प्लस वाई, और इधर जाएगा तो प्लस सिक्स बराबर zero. This is the required equation of line, ठीक है। तो ये हम लोग क्वेश्चन देख लिए फाइव तक, ठीक है। आई होप सारे क्वेश्चन आप अच्छी तरह समझ रहे होंगे। और अब नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, और ये कैसा आपको लगा प्लीज़ कमेंट करें। Thank you.